Hello friends, Prem the kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ ब्रेड से बनने वाली न्यू रेसिपी। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो देखिए, मैंने यहाँ पर नॉर्मल साइज़ के ब्रेड लिए हैं, आप कोई से भी ले सकते हैं। दो से तीन मैंने यहाँ आलू लिए हैं, आलू को अच्छे से बॉईल कर लिया है और इनको अच्छे से हाथों से मैश कर लेंगे। तो मैंने सभी आलू को अच्छे से मैश कर लिया है। हमने यहाँ पर एक प्याज लिया है, उसको फाइन सा कट कर लिया और दो मिर्ची लेंगे, उनको भी हमने बारीक बारीक कट कर लिया है। और आधा चम्मच हम यहाँ पर धनिया पाउडर लेंगे, आधा चम्मच ही हम यहाँ पर लाल मिर्च लेंगे। मसाले आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच ही मैं यहाँ पर सौंफ लूँगी, सौंफ का फ्लेवर अच्छा आता है। और एक चम्मच ही हमने यहाँ पर अमचूर लिया है। यदि आपके पास अमचूर ना हो तो आप नींबू का रस भी ले सकते हैं। आधा चम्मच हम यहाँ पर नमक लेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। तो देखिए, हमने अच्छे से मैश कर लिया है। अब यहाँ हम तीन ब्रेड से सैंडविच, चीज़ सैंडविच बनाने वाले हैं। तो हम एक ब्रेड के अच्छे से घी लगा लेंगे। तो इस ब्रेड को हम दो ब्रेडों के बीच में लगाने वाले हैं। तो इसको हमें अच्छे से सेकना है जिससे कि ये कच्चा ना रहे और अच्छा सा क्रंची सा लगे। तो देखिए, मैंने यहाँ पर ब्रेड के दोनों साइड घी लगा लिया है। आप बटर भी लगा सकते हैं या घी भी लगा सकते हैं, जो आपके पास उपलब्ध हो आप वो लगा सकते हैं। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा तवे पर घी लगा लेंगे और इसको अच्छे से सेक लेंगे। तो हमें यहाँ पर देखिए ब्रेड को अच्छे से उलटते पलटते सेकना है। तो हमारा ब्रेड भी अच्छे से सेक चुका है, हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब यहाँ पर हम दूसरा ब्रेड लेंगे। इसके मैंने ग्रीन चिली सॉस लगाई है। यदि आप खाना चाहते हैं ग्रीन चिली सॉस तो आप लगा सकते हैं, यदि आप नहीं खाना चाहते हैं तो स्किप कर दें, आप कोई भी और सॉस लगा लें। तो मैंने यहाँ पर देखिए ग्रीन चिली सॉस लगाई है, इसको अच्छे से फैला लेंगे। इसके बाद हमने जो आलू का मसाला बनाया था उसको हम लगा लेंगे। आप चाहें तो आलू की एक टिकिया भी बना सकते हो और इसके अंदर रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर देखिए आलू का मसाला ही लिया है, तो इसको अच्छे से लगा लेंगे। अब हम यहाँ पर एक लेंगे चीज़ स्लाइस, तो इसको भी हम अच्छे से इसके ऊपर लगा लेंगे क्योंकि हम बहुत ही ज़्यादा चीज़ी सैंडविच बनाने वाले हैं। अब चीज़ के ऊपर भी हम सॉस लगा लेंगे। तो देखिए मैंने सॉस भी अच्छे से फैला लिया है। अब हमने जो ब्रेड सेका था हम उसको लेंगे। अब इसके ऊपर हम लगा लेंगे मेयोनीज। तो देखिए मेयोनीज को भी मैंने अच्छे से लगा लिया है।
इसको भी आप खूब सारा लगाएँ अच्छे से, क्योंकि हम बहुत बहुत ही अच्छा और बहुत ही चीज़ी वाला सैंडविच बनाने वाले हैं। तो इसको हम इसके ऊपर रख देते हैं। उसके बाद हम फिर से ग्रीन चिली सॉस लगा देंगे, क्योंकि आज हम बहुत ही मज़ेदार और चटपटा सैंडविच बनाने वाले हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर कुछ टमाटर प्याज कट किए थे तो हम उनको लगा लेंगे। अब मैंने यहाँ पर कुछ टमाटर लगा दिए हैं और कुछ प्याज लगा देंगे। उसके बाद जो हमने आलू का पेस्ट बनाया था उसको और लगा देंगे। तो देखिए आलू के पेस्ट को भी अच्छे से फैलाकर लगा देंगे। उसके बाद हम एक और चीज़ स्लाइस लगाएंगे। यदि आपके पास कोई सी भी चीज़ हो आप वो लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर देखिए चीज़ के ऊपर और थोड़ा सा और सॉस लगा दिया है। सॉस लगाने के बाद में मैंने यहाँ कुछ मसाले लिए हैं, वो मसालों को हम इस पर डाल देंगे। उसके बाद जो हमारा ब्रेड है उसके हम और म्यूनीज लगा देंगे। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से फैला लिया है और हम इसको ब्रेड के लगा देंगे। अब इसको हम अच्छे से सेट कर लेंगे, हाथ से दबाकर इसको देखिए अच्छे से सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद में हम तवा लेंगे और तवे पे भी अच्छे से घी लगा देंगे। घी हमें अच्छे से लगाना है जिससे कि हमारा जो ब्रेड है नीचे से जले नहीं। तो देखिए घी लगाने के बाद में हम बहुत ही आराम से इस सैंडविच को रखेंगे। रखने के बाद में हमने यहाँ पर चीज़ लगाई थी तो हम कुछ ऐसा बर्तन लेंगे और इसको अच्छे से कवर कर देंगे जिससे कि इसकी जो गर्म होकर जो चीज़ है हमारी अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो देखिए दो से तीन मिनट लो फ्लेम पर हमने इसको अच्छे से पका लिया है। तो हम इसको बहुत ही ध्यान से अच्छे से इसको पलट देंगे। तो देखिए नीचे से भी अच्छे से सिक कर तैयार हो गया है। हम यहाँ पर इसको पलट दिया है हमने। तो हम नीचे के साइड भी और घी डाल देंगे थोड़ा सा। घी अच्छे से डालें आप, क्योंकि यदि हम घी नहीं डालेंगे तो हमारा ये नीचे से जल जाएगा और प्रॉपर तरीके से सिकेगा नहीं। इसी तरह हम दोबारा भी अच्छे से कवर कर देंगे दो मिनट के लिए। तो देखिए इसकी जो भाप है या हीट से देखिए हमारा जो चीज़ है वो अच्छे से मेल्ट होने लग गया है।
इसको अच्छे से कवर करें, जिससे कि हमारी जो चीज़ है वो बहुत अच्छे से मेल्ट होगी। तो देखिए आपको मैं दिखा देती हूँ, हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पर प्लेट में निकाल लिया है। तो देखिए हमारी जो चीज़ है वो अच्छे से चारों तरफ़ से निकलने लग गई है और ब्रेड बहुत ही अच्छा और क्रंची बनकर तैयार हुआ है। बच्चों को बहुत पसंद आता है। अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो देखिए मैंने अच्छे से कट कर लिया है। आपको मैं दिखाती हूँ पास से कि देखिए चीज़ अच्छे से निकलने लग गई है। इसमें देखिए कितना अच्छा लग।